सो हेलो सिविल इंजीनियर, आज मैं आपके लिए लेके आया हूं ISOLATED FOOTING जॉब, जो कि हम STAAD FOUNDATION ADVANCE में करेंगे उसको। ये मॉडल तो मेरे पास पूरा है, ये तो मैं लोडिंग, ये प्रॉपर्टी देख के यहाँ पे मैं लोडिंग भी प्रोवाइड कर चुका हूँ और उसका डिजाइन भी मेरा कंप्लीट हो चुका है। ये जो मॉडल आप देख रहे हैं वो कैसे करते हैं वो तो आप मेरा प्रीवियस वीडियो जाके देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। लेकिन ये video particularly for isolated footing जो कि हम करेंगे STAAD FOUNDATION ADVANCE में। और यहाँ पे मैं ISOLATED FOOTING इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि वहां पे जो सॉइल का कंडीशन है वो उतना भी खराब नहीं है, अच्छा सॉइल है। यहाँ पे एसबीसी है लगभग 20 ton per metre square in 1.5 metre depth soil में उसका एसबीसी है। अगर आपका एसबीसी 1.5 मीटर डेप्थ में 10 ton per metre square, 10 ton per metre square से अगर ज्यादा होता है तो वहां पे आप ISOLATED FOOTING ले सकते हैं। अगर 10 बिलो आता है तो वहां पे आप राफ्ट FOUNDATION और, और बहुत खराब आएगा तो वहां पे आपको पाइल के FOUNDATION करना पड़ेगा। तो पाइल के FOUNDATION का भी मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, राफ्ट का भी सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। लेकिन आज का particular video for isolated footing because the soil condition is very good. तो यहाँ पे सब कुछ होने के बाद यहाँ पे वन टाइम आप रन करते हैं, ठीक है ना। रन करके देखते हैं कि यहाँ पे कुछ एरर तो नहीं है। कुछ एरर आएगा तो आपको FOUNDATION डिजाइन नहीं कर सकते। तो यहाँ पे एरर नहीं है, एक वार्निंग है, उसको इग्नोर कीजिए, डायरेक्टली डन कीजिए। डन करने के बाद यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूंगा, क्योंकि ये मेरा हाइड हो गया है, तो यहाँ पे सिलेक्शन करके अगर ये पिन को क्लिक करूंगा तो ये फिर से दोबारा आ जाएगा। इसको ऐसे क्लिक करूंगा तो ये रिमूव हो जाता है, ठीक है ना। तो ये होने के बाद यहाँ पे आपको सिलेक्शन करना पड़ेगा कहाँ पे, ये FOUNDATION DESIGN पे। ओके, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए आपका ये हो गया सारे बेसिक लोड और ये हो गया हमारा लोड कॉम्बिनेशन। तो यहाँ पे जितना भी बेसिक लोड है उसको सिलेक्शन कीजिए, क्योंकि ये जो कॉम्बिनेशन किए थे ये हम सुपर स्ट्रक्चर के लिए किए थे। सब स्ट्रक्चर का FOUNDATION DESIGN जहां पे होगा वहां पे ही हम उसका कॉम्बिनेशन करेंगे। तो इतना सिलेक्शन करने के बाद यहाँ पे आपको इंक्लूड करना है, तो ये आपका नीचे आ जाएगा, ये FOUNDATION में ट्रांसफर होने के लिए रेडी है। उसके बाद यहाँ पे देखिए आप कोई भी सपोर्ट सिलेक्शन नहीं होना चाहिए। उसके बाद यहाँ पे STAAD FOUNDATION ADVANCE के ऊपर क्लिक कीजिएगा, ये FOUNDATION सॉफ्टवेयर ऑटोमेटिकली आपका ओपन हो जाएगा, लेकिन आपके सॉफ्टवेयर आपके सिस्टम में होना चाहिए। अगर आप स्टाड कनेक्ट एडिशन इंस्टॉल करते हैं तो ये ऑटोमेटिकली भी इंस्टॉल हो जाता है। तो ये आएगा आपका यहाँ पे, ये पहला वाला ऑप्शन होगा, सिंपली ओके कर दीजिए। तो ये देखिए मेरा यहाँ पे सॉफ्टवेयर ओपन होके आ गया है। उसका व्यू आप चेंज कर सकते हैं। ये देखिए ये टॉप व्यू है या आइसोमेट्रिक व्यू है, तो मैं अभी टॉप व्यू पे रखता हूँ। तो इतना मेरा FOUNDATION कॉलम होगा, ठीक है ना। तो अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे कोई भी ऑप्शन नहीं चाहिए, कुछ लिमिटेड ऑप्शन में आपका ये डिजाइन हो जाएगा, तो ज्यादा हम अंदर नहीं जाएंगे। यहाँ पे मैं सिंपली कहाँ पे क्लिक करूंगा, यहाँ पे FOUNDATION प्लान के ऊपर। FOUNDATION प्लान के ऊपर आने के बाद यहाँ पे, अच्छा पहले ये जो साइज है ना उसको थोड़ा मैं छोटा करना चाहता हूँ, ये जो स्केलिंग है ये उसका FOUNDATION का साइज नहीं है, दिस इज ओनली स्केलिंग। तो उसका साइजेस को चेंज करने के लिए यहाँ पे प्रोजेक्ट इन्फॉर्मेशन में आइए, स्केल सेटअप में आइए, यहाँ पे जो FOOTING का विड्थ है, लेकिन ये विड्थ साइजेस के ऊपर डिजाइन के ऊपर कोई इफेक्ट नहीं करता, ये ओनली आपका यहाँ पे ज्योमेट्री देखने के लिए ये आ रहा है, ठीक है ना, ये डिजाइन के साथ कोई रिलेटेड नहीं है। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा उसको छोटा कर लेते हैं, ओके, विजुअलाइजेशन के लिए। उसके बाद यहाँ पे आप जाइएगा पेडेस्टल एंड कॉलम पे और यहाँ पे ओनली येस कर दीजिए। अब ये जो पेडेस्टल के साइजेस वो अपने हिसाब से हम डिफाइन करेंगे, ये साइजेस आप चाहे तो दे सकते हैं, लेकिन यहाँ पे मैं साइजेस वगैरह कुछ नहीं दूंगा, ओनली मैं यहाँ पे एक एक येस कर दूंगा। दैट मीन्स मैं सारे जगह पे मेरा पेडेस्टल करना मैं चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं सारे पेडेस्टल को मैं येस कर दूंगा, मुझे पूरा पेडेस्टल चाहिए, देखिए पूरा यहाँ पे, ओके। अब यहाँ पे साइजेस भी दे सकते हैं जो कि पेडेस्टल का साइजेस होगा, तो मैं साइजेस अभी देता नहीं हूँ, विदाउट साइजेस पे भी हम करेंगे, जब ड्राइंग करेंगे उस टाइम में हम साइजेस को मैनेज करेंगे, मैं आपको दिखा दूंगा वो वाला चीज। तो यहाँ पे देखिए आ गया आइसोलेटेड, आइसोमेट्रिक व्यू पे देखिए ये आपका पेडेस्टल यहाँ पे आ गया। इतना होने के बाद इसको आप मिनिमाइज कर दीजिए, इसको मिनिमाइज कर दीजिए। यहाँ पे आइए लोड एंड फैक्टर के प्लस सिंबल के ऊपर, उसके बाद यहाँ पे जनरेट लोड कॉम्बिनेशन पे आइए, क्योंकि हम यहाँ पे कॉम्बिनेशन करने वाला है, यहाँ पे हम लोड कॉम्बिनेशन करेंगे। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे लोड कॉम्बिनेशन का जो टेबल है यहाँ पे आके इंडियन कर लीजिए और यहाँ पे जनरेट लोड कॉम्बिनेशन कीजिए जो कि होता है आपका सर्विस के लिए, और यहाँ पे और एक बार करेंगे अल्टीमेट लोड के लिए। तो यहाँ पे देखिए लोड कॉम्बिनेशन यहाँ पे जनरेट हो गया, इसको क्लोज कर लीजिए। उसके बाद इसको फिर से मिनिमाइज कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आइए जॉब सेटअप के ऊपर, यहाँ पे सॉइल प्रॉपर्टी नहीं चाहिए, जॉब सेटअप के प्लस सिंबल पे क्लिक कीजिएगा और उसके बाद यहाँ पे क्रिएट ए न्यू जॉब कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आप लिख सकते हैं, मेरा यहाँ पे ISOLATED FOOTING करूंगा तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ISOLATED FOOTING, नाम अपने हिसाब से आप रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। उसके बाद यहाँ पे जो जॉब टाइप होगा, यहाँ पे देखिए आइसोलेटेड पाइल के भी सारे मैं आपको FOUNDATION एक्सप्लेन करूंगा अलग वीडियो पे, ये वीडियो ओनली फॉर आइसोलेटेड। तो यहाँ पे मैं आइसोलेटेड के ऊपर क्लिक करता हूँ। डिजाइन कोड जो होगा वो आपका यहाँ पे इंडियन होगा और जो यहाँ पे वर्जन जो है इसको आप चेंज कीजिएगा I S four five six two thousand Indian code, okay. उसके बाद यहाँ पे मैं एस आई यूनिट रखता हूँ, S I into all support. उसके बाद यहाँ पे जो आपका ट्रांसफर होगा, ये देखिए ये बेसिक लोड को छोड़ के जितना भी यहाँ पे service load, combination load, ultimate load है, मींस कॉम्बिनेशन लोड है, उसको ही ट्रांसफर कीजिएगा। सिलेक्शन करने के बाद यहाँ पे पहला ऑप्शन को क्लिक कीजिए। तो यहाँ पे जो बेसिक लोड नहीं लेंगे हम, ओनली कॉम्बिनेशन लोड को लेके, कॉम्बिनेशन लोड मींस मैं मैक्सिमम लोड को लेके यहाँ पे हम डिजाइन करेंगे। उसके बाद यहाँ पे क्रिएट जॉब के ऊपर क्लिक कीजिएगा, सिंपली ओके। यहाँ पे देखिए ISOLATED FOOTING का एक जॉब यहाँ पे आ गया, इसका प्लस सिंबल को क्लिक कीजिए, अगेन प्लस सिंबल, यहाँ पे कंक्रीट एंड रेनफोर्समेंट बार के ऊपर आने के बाद यहाँ पे आपको प्रोवाइड करना है कुछ डाटा, जो कि unit weight of the concrete यहाँ पे मैं 25 लेता हूँ, मिनिमम बार स्पेसिंग में 100 लूंगा, मैक्सिमम four fifty, means जो आपका रेनफोर्समेंट बार होगा उसका जो मिनिमम स्पेसिंग इतना, मैक्सिमम इतना आएगा आपका, ठीक है ना। स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट यहाँ पे मैं 25 लेता हूँ, मैं एम ट्वेंटी फाइव का ग्रेड का यहाँ पे कंक्रीट यूज करूंगा और मैं यहाँ पे स्टील लेता हूँ 500, एफ ई 500 है, एफ ई 550 है, जो भी मार्केट में अवेलेबल होगा उसी हिसाब से आप इसको कंसिडर कर सकते हैं। उसके बाद जो बार, यहाँ पे जो रेनफोर्समेंट में यहाँ पे मिनिमम मैं 12 एम एम का रॉड लूंगा, ठीक है ना, मिनिमम, और मैक्सिमम यहाँ पे मैं 16 लूंगा। 10 में भी हो सकता है लेकिन मैं यहाँ पे 10 कंसिडर नहीं करूंगा, यहाँ पे मिनिमम मैं 12 से लेके डिजाइन करूंगा। यहाँ पे भी मैं मिनिमम लूंगा 12 और मैक्सिमम लूंगा यहाँ पे मैं 16। तो 12 से 16 लेता हूँ, तो उसी हिसाब से अगर यहाँ पे आप 10 लेंगे तो स्पेसिंग आपका कम आएगा, 12 लेंगे तो स्पेसिंग ज्यादा आएगा। तो ये रॉड अपने हिसाब से आप चॉइस कर सकते हैं। तो मैं 12 एम का रॉड दूंगा, स्पेसिंग को मैं इंक्रीज कर सकता हूँ, ठीक है ना। तो ये मैं 12 से 16 लूंगा, ये आप चाहो तो अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं। इतना ही आपको करना है। उसके बाद यहाँ पे सिंपली आ जाइए कवर एंड सॉइल के ऊपर। उसके बाद यहाँ पे जो आपका unit weight of the soil है, इसको आप यूनिट को चेंज कर दीजिए। जैसे कि मैं यहाँ पे, हाँ ठीक है, किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर है, यूनिट वेट ऑफ सॉइल ये आपका सॉइल डाटा में आपको मिलेगा। तो यहाँ पे मेरा 18 है, तो बेसिकली 18 ही होता है unit weight of the soil, तो मैं वो 18 लेता हूँ। ये वेरी होता है, depends upon the soil, okay. उसके बाद जो एसबीसी है आपका सॉइल बियरिंग कैपेसिटी, तो मैं आपको बोला था ये आपका लगभग 20 है, तो यहाँ पे मैं आता हूँ टन पर स्क्वायर मीटर पे और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 20 पे, ठीक है ना। ये आपको डाटा मिलेगा सॉइल टेस्टिंग का रिपोर्ट में मिलेगा, ठीक है ना। उसके बाद यहाँ पे ये चेंज नहीं करना है, okay okay. Another one depth of soil, ये भी आपको मिलेगा। डेप्थ ऑफ वाटर, कितना नीचे आपका पानी है वो भी आपको मिलेगा सॉइल टेस्टिंग का रिपोर्ट में। तो ये भी लगभग आपका 2 मीटर, ये भी सही है, इतना रखूंगा। और यहाँ पे foundation, depth of foundation above footing ये 500 ही मैं रखता हूँ, ओके। एक्सकवेशन के टाइम में उसको आप मैनेज करेंगे, तो ये ठीक है, ये 500 ही रखता हूँ। तो इतना मैं यहाँ पे करूंगा। उसके बाद यहाँ पे आ जाऊंगा footing and geometry. Footing geometry में आपको मिनिमम साइजेस, मिनिमम साइजेस में 1 मीटर रखता हूँ। तो FOOTING का जो मिनिमम साइजेस होगा लेंथ और विड्थ, वो मैं 1 मीटर रखूंगा। उसके बाद जो मिनिमम थिकनेस यहाँ पे मैं 350 रखूंगा और मैक्सिमम यहाँ पे 6 मीटर रहने देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। और मैक्सिमम जो विड्थ डेप्थ होगा वो 1.2 मीटर, तो ठीक है, मिनिमम में कोई दिक्कत नहीं, मैक्सिमम में कोई दिक्कत नहीं, मिनिमम मैं इतना ही रखूंगा। इसके ऊपर ही आपका FOOTING का साइजेस आएगा। उसके बाद यहाँ पे डायरेक्टली मैं जाऊंगा डिजाइन के ऊपर और यस, बस इतना ही। इतना होने के बाद आप थोड़ा वेट कीजिएगा ये डिजाइन कंप्लीट होने तक, ठीक है। यहाँ पे देखिए कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे मेरा वार्निंग 0 है, मेरा एरर 0 है। मस्ट भी एरर 0 होना चाहिए। वार्निंग अगर कुछ आता है तो उसको आप इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन आपको रीड करना पड़ेगा ये वार्निंग एग्जैक्टली क्या आ रहा है। तो यहाँ पे मेरा एरर 0 है, means that is all okay.
यहाँ पे इतना होने के बाद आप रीड कैसे करेंगे, उसके पहले आपको यहाँ पे जाना पड़ेगा जीए ड्राइंग पे। यहाँ से आपका रीडिंग स्टार्ट होता है। जीए ड्राइंग पे यहाँ पे देखिए आपका FOOTING का साइजेस आपको मिल जाएगा, लेकिन सारे अलग-अलग FOOTING का साइजेस यहाँ पे मिलेगा। ये अलग छोटा सा है, ये बड़ा है, ऐसे अलग-अलग FOOTING का साइजेस मिलेगा। तो इसको आपको चेंज करके अपने हिसाब से साइजेस को इक्वल साइजेस रखना है। तो सबसे पहले देखिए ये पूरा मीटर में है, तो ये मुझे फीट में चाहिए, जो रिजल्ट है मुझे फीट में चाहिए। तो अभी मैं रिजल्ट को चेंज करेंगे, उसका जो यूनिट होगा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा इनपुट यूनिट, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो लेंथ होगा मुझे वो चाहिए फीट में। उसके बाद यहाँ पे जो रेनफोर्समेंट होगा ये मुझे चाहिए इंच पे, और रेनफोर्समेंट का जो स्पेसिंग होगा ये भी मुझे चाहिए इंच पे। इतना मैं चेंज कर लिया, उसके बाद ओके। ये देखिए अभी मेरा ये पूरा फीट पे आ जाएगा, ठीक है ना। ये देखिए 6.5, साढ़े छह फीट, साढ़े छह फीट, साढ़े छह फीट, 1.3 फीट, ओके। तो ये देखिए अलग-अलग साइजेस यहाँ पे आ रहा है। तो जो भी आपका इक्वल साइजेस होगा या सिमिलर साइजेस होगा उसको एक कैटेगरी में आप डिवाइड करेंगे, ओके। जैसे कि मेरा सोच लीजिए कि ये वाला और ये वाला भी आपका सिमिलर लग रहा है, ठीक है ना। तो इसको मैं एक कैटेगरी ले सकता हूँ, FOOTING 1, FOOTING 2, ऐसे। ये वाला देखिए छोटा आ रहा है, ये FOOTING समथिंग डिफरेंस FOOTING, इसको भी आप ये सेम कैटेगरी भी ले सकते हैं। तो ये जो इतना टाइप का FOOTING आता है सबका अलग-अलग आता है, इसको आपको इक्वल टाइप ऑफ FOOTING में कन्वर्ट करना है, मीन्स सम कैटेगरी में। जैसे कि कॉलम, जितना भी टाइप का कॉलम होगा उसी टाइप का आपको FOOTING में ज्वाइन करना है। 5 टाइप का कॉलम है तो 5 टाइप का FOOTING करना है, 4 टाइप का कॉलम तो 4 टाइप का FOOTING. तो ये जो FOOTING का साइजेस है इसमें से आप कंसिडर करेंगे तो आप कौन सा कौन सा सिमिलर कॉलम है और आपको सिमिलर FOOTING आपको चाहिए, ठीक है ना। तो वो आपको देखना पड़ेगा, ओके। यहाँ पे अगर मैं उसका जो कॉलम का जो साइजेस अगर मैं दिखाऊंगा तो ये मेरा कॉलम का साइजेस है, ये देखिए ये मेरा कॉलम का साइजेस है। जैसे कि ये मेरा कॉलम 2, कॉलम 3, कॉलम 2, तो मैं इतना मैं डिफरेंट दिखाता हूँ पहले, ठीक है ना। ये कॉलम दोनों कॉलम 2 है और बीच वाला कॉलम 3 है। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, ये दोनों साइजेस ऑफ FOOTING को मैं सेम रखूंगा। तो अगर हम देखेंगे तो ये देखिए ये FOOTING आ रहा है, ये, अ, FOOTING नंबर 1 और ये FOOTING नंबर 9, ये दोनों में डिफरेंट है। FOOTING नंबर 1 इतना आ रहा है, FOOTING नंबर 9 आ रहा है आपका इतना। तो यहाँ से मैं क्या करूंगा, ये FOOTING को कंसिडर करूंगा, मैं ये FOOTING को मैं ये दोनों जगह पे कंसिडर करूंगा। तो यहाँ पे जितना टाइप का कॉलम आप कंसिडर करेंगे उतना टाइप का आपको FOOTING लेना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए 3 टाइप का आई थिंक कॉलम है, ओके। कॉलम 1 10 12, ओके, ये ऊपर वाला लाइन 2 10 12 है, एक ये हो गया 10 15, 10 15, ये STAADPRO डिजाइन में जो रिजल्ट निकला है। उसके बाद सबसे बड़ा हो गया आपका, अम, 10 18, ये दोनों हो गया आपका 10 18, ये तीनों 10 18 का, ठीक है ना। तो ये तीनों में से जो हाईएस्ट होगा उसी का साइजेस को हम कंसिडर करेंगे। जैसे कि ये, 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 ये तीनों में से सबसे हाईएस्ट मुझे लग रहा है ये वाला है, ये हो गया FOOTING नंबर 11, FOOTING नंबर 11 कहाँ पे आ गया, ये वाला। तो ये साइजेस को मैं कंसिडर करूंगा। वैसे ही आप उसी कैटेगरी का जब सबसे जो हाईएस्ट साइजेस होगा उसको आप कंसिडर कीजिएगा, ओके। मैं आपको ड्राइंग दिखाऊंगा।
तो यहाँ पे मैं उसका जो जीए ड्राइंग से उसका साइजेस को आइडेंटिफाई कर लिया। उसके बाद यहाँ पे डिटेल एंड शेड्यूल ड्राइंग, इसको चाहे तो AutoCAD में ट्रांसफर कर सकते हैं। अगर यहाँ पे सेव ड्राइंग एज करेंगे तो वो AutoCAD में ट्रांसफर हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे डिटेल एंड शेड्यूल ड्राइंग में आके भी यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जितना टाइप का यहाँ पे FOOTING का नंबर, यहाँ पे देखिए FOOTING नंबर 12, तो यहाँ पे ये नंबर कहाँ से मिलेगा, ये जीए ड्राइंग से आपको नंबर मिलेगा। ये देखिए FOOTING नंबर 3, FOOTING नंबर 4। तो उसी हिसाब से यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा कॉलम का साइजेस, कॉलम का लेंथ, कॉलम का नंबर, FOOTING का नंबर, ये आपका हो गया पेडेस्टल का साइजेस, ये FOUNDATION का साइजेस, और ये रेनफोर्समेंट बार टॉप और बॉटम। अगर देखेंगे तो कहीं पे भी टॉप पे रेनफोर्समेंट बार नहीं चाहिए। यहाँ पे देखिए टॉप पे reinforcement, T for top, B for bottom, only bottom में आपको रेनफोर्समेंट बार चाहिए, टॉप में कोई भी रेनफोर्समेंट यहाँ पे नहीं चाहिए। उसके बाद ये हो गया पेडेस्टल का आपका डिटेल। ओके, तो यहाँ पे देखिए एस टी टॉप मीन्स आपका top reinforcement bar in Z axis, in X axis, bottom reinforcement bar in X and Z axis. तो ये डिटेल यहाँ पे आया है, इसको हम सिंप्लीफाई करके अपने हिसाब से ड्राइंग करेंगे। ओके, ये, ये डाटा को कंसिडर करके तो यहाँ से आप रिजल्ट देख लिए, यहाँ से रिजल्ट देख लिए। इसको भी चाहे तो AutoCAD में ट्रांसफर कर सकते हैं यहाँ पे ड्राइंग सेव करके। उसके बाद यहाँ पे कैलकुलेशन शीट में आइए, ये कैलकुलेशन शीट को भी आप निकाल सकते हैं। ये जैसे कि मेरा ये FOOTING नंबर 106, आप चाहो जो, जो भी चाहो, जो भी FOOTING का, मुझे सपोज ये वाला FOOTING का चाहिए 109 का है, ठीक है ना, मुझे 109 चाहिए। यहाँ पे जाके आप 109 को सिलेक्शन करेंगे तो उसका डिटेल यहाँ पे आ जाएगा। ये देखिए 109 वाला, ये उसका लेंथ, विड्थ और उसका थिकनेस, ये पेडेस्टल का, ओके सॉरी ये रेनफोर्समेंट बार का, ये पेडेस्टल का। ये देखिए ये पूरा डिटेल ये आपको रीड कर सकते हैं। यहाँ पे जो कॉम्बिनेशन लिए हैं, कॉम्बिनेशन वगैरह भी यहाँ पे गिवन है, ठीक है ना। यहाँ पे पूरा डिजाइन का रिपोर्ट, इसको आप पीडीएफ करके वो डिजाइन के लिए भी ये आपको सबमिट कर सकते हैं। जो डिजाइन रिपोर्ट होता है उसको इसको आप सबमिट कर सकते हैं। तो इसको प्रिंट करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये देखिए रेनफोर्समेंट यहाँ पे दिखा रहा है, यहाँ पे 7 नंबर ऑफ 12 एम रेनफोर्समेंट बार, 7 नंबर ऑफ 12। तो ऐसे आपका रिजल्ट यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। इसका प्रिंट निकालने के लिए यहाँ पे आप प्रिंट कैलकुलेशन शीट में आएंगे तो इसका आप प्रिंट इन पीडीएफ फॉर्मेट में कन्वर्ट कर सकते हैं। और कहाँ पे रिजल्ट देख सकते हैं, यहाँ पे ISOLATED FOOTING समरी, यहाँ पे भी आप रिजल्ट देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लेंथ, विड्थ, थिकनेस, यहाँ पे नंबर, यहाँ पे रेनफोर्समेंट बार, ओके, यहाँ पे भी वो सेम डाटा यहाँ पे भी आप चेकआउट कर सकते हैं। तो ये पूरा डिजाइन को स्टडी करने के बाद, उसका रेनफोर्समेंट को चेक करने के बाद, उसको कैटेगराइज करने के बाद फाइनली मेरा निकल के आया है मेरा ड्राइंग। तो ये मेरा डिजाइन हो गया और ये डिजाइन को पहले सेव कर लेते हैं।
सेव कैसे होगा ये, यहाँ पे आप डायरेक्ट होम जाके, जाके यहाँ पे आप सेव कर देंगे तो ये आपका जो लोकेशन पे आप STAADPro सॉफ्टवेयर रखे होंगे वहां पे ये सेव होके आ जाएगा। ये प्रोसेसिंग चल रहा है, हाँ ये हो गया। तो ये इतना जगह पे आप उसका डिजाइन को चेक करेंगे और उसी डिजाइन को कंसिडर करके आपको ड्राइंग करना है। तो जैसे कि मैं यहाँ पे ड्राइंग किया, तो ये जो कॉलम का साइजेस है तो STAADPro सॉफ्टवेयर से मिला है। उसके बाद देखिए यहाँ पे FOOTING का साइजेस यहाँ पे मैं कंसिडर किया हूँ, जैसे कि मेरा सबसे बड़ा FOOTING जो कि सात फीट बाय सात फीट का है, ओके, ये, ये तीनों जो है सात फीट बाय सात फीट। ये FOOTING जो कॉलम टू है ये FOOTING टू है, ये साढ़े पांच फीट बाय साढ़े पांच फीट। ये देखिए जितना भी कॉलम टू है ये साढ़े पांच फीट। और जो आपका कॉलम वन है जो कि सबसे छोटा FOOTING, सबसे छोटा कॉलम है पांच फीट बाय पांच फीट का। तो ऐसे ही मैं क्या किया, ऐसा नहीं कि हंड्रेड परसेंट मैं STAADPro को फॉलो किया, STAADPro is a supporting media, उसको देख के मैं अपने हिसाब से ड्राइंग किया, ठीक है ना। वो सपोर्ट करके उसका जो साइजेस को मैं कंसिडर करके ये मैं ड्राइंग किया हूँ। उसको हंड्रेड परसेंट आपको कॉपी करेंगे तो मेरा तो अलग अलग जितना भी कॉलम है उतना टाइप का मेरा FOOTING आ जाएगा। तो यहाँ पे बेसिकली आपको क्या करना है, जितना कॉलम होगा उतना टाइप का FOOTING रखिएगा और वही FOOTING का साइजेस को आप STAADPro software, STAAD foundation software से एडॉप्शन कीजिएगा और ड्राइंग अपने हिसाब से कीजिएगा। और उसका अगर हम सेक्शन देखेंगे तो ये आपका एक टिपिकल सेक्शन हो गया, ये जीरो जीरो लेवल, और मेरा एक्सकवेशन हो गया मेरा पांच फीट का, और ऊपर मेरा जो प्लिंथ का जो हाइट है वो एक फीट छह इंच का, और जो पेडेस्टल का प्रोजेक्शन दोनों साइड से निकलेगा वो छह छह इंच का आएगा। और पेडेस्टल का रेनफोर्समेंट में ये रखा हूं, देखिए आठ छह इंच, ये डिजाइन में भी इतना आया है, आप चेक कर सकते हैं, ओके। उसके बाद यहाँ पे ये मैं यहाँ पे देखिए वहां पे अलग नाम लिखा था, यहाँ पे मैं अलग नाम, वो एस टी टी लिखा था, बी लिखा था, टॉप के लिए टी, बी के लिए बॉटम। तो यहाँ पे मैं ऐसे नहीं लिखा, मैं अपने हिसाब से S one S two, S one हो गया आपका बॉटम का लॉन्ग स्पान, एस टू हो गया बॉटम, बॉटम का short span. Similarly this one is long span top, long span top, दोनों में लॉन्ग स्पान लिख दिया तो एक हो गया आपका शॉर्ट स्पान, ये हो गया लॉन्ग, तो ये हो गया लॉन्ग, ये हो गया आपका शॉर्ट स्पान। ये लिखने में थोड़ा गलती हो गया है, इसको लिखूंगा शॉर्ट स्पान, एक लॉन्ग होता है तो एक शॉर्ट होता है। तो ये देखिए आपका ये टिपिकल सेक्शन है, और उसका अगर प्लान देखेंगे तो ये प्लान हो गया, ये लेंथ और ये विड्थ और ये पीसीसी के लिए चार चार इंच का एक्स्ट्रा प्रोजेक्शन, और एक कॉलम आईबी में लिखा, उसका जो पेडेस्टल होगा छह छह इंच का पेडेस्टल होगा ऑल ऑल साइड में प्रोजेक्शन, और उसका जो रेनफोर्समेंट डिटेल होगा ये देखिए तीन टाइप का FOOTING था, और ये देखिए FOOTING का साइज है, FOOTING का डेप्थ, ओके। ये मैं एक फीट लिया हूँ, तीन सौ एम एम लिया हूँ, वहां पे मैं तीन सौ पचास मिनिमम रखा था, वो आप तीन सौ रख सकते हैं, ये मैं वहां पे मैं तीन सौ एम एम का डेप्थ रखा हूँ एक फीट का। ये S one, S two, S three और एस फोर यहाँ पे मैं कंसिडर नहीं किया हूँ। अच्छा यहाँ पे मैं अठारह लेके ये ड्राइंग किया था, तो इसको आप यहाँ पे मैं ट्वेंटी लेके किया हूँ, तो इसको आप ट्वेंटी लिख सकते हैं। ये वाला आपको कंसिडर करना पड़ेगा। तो importance note, SBC of the soil consider twenty जितना भी आपका दिखाएगा आपका सॉइल टेस्ट रिपोर्ट में वही डाटा को यहाँ पे कंसिडर करना है। तो यहाँ पे S one, S two, S three, S four तो आपका नील था, तो यहाँ पे मैं नील कर दिया। तो ये देखिए ये मेरा FOOTING का लेआउट आ गया, ये मेरा FOOTING का साइजेस आ गया। तो ये पूरा एडेप्शन किया हूं मैं STAADPRO FOUNDATION software से, लेकिन उसको हंड्रेड परसेंट में कॉपी नहीं किया। तो ये था मेरा FOUNDATION DESIGN जो कि ISOLATED FOOTING। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और कुछ डाउट होगा तो आप कमेंट कीजिएगा। और ऐसे ही आपके लिए और बहुत सारे वीडियो लेके आऊंगा, जैसे कि raft footing, pile cap footing, okay. तो इसके लिए please like, share, subscribe my channel. Thank you so much for watching my video. Thank you.